आज के इस स्वागत कारिक्रम में उपस्थित हमारे येशस्वी मुख्यमंत्री श्री जैराम थाकुर जी, हमारे प्रदेश के अध्यक्ष श्री श्री श्रीश कष्टब जी, हमारे सरवक्रवारी श्री संजय टंडन जी, हमारे यहां की विधायव वेहन रिना जी, हमारे राधीव सैजल जी, बल्देव भंडारी जी, विनय गुप्ता जी, सुरिन नहरो जी, समारित मंच और यहां उपस्थित इतनी बड़ी संख्या में, सभी हमारे वरिष्ट पदादिकारी कारिकर्टा बंदू और हमारे सभी वरिष्ट साथी गए, मुझे आज यहां सराहन में आने का मौफ़ा मिला है, और जिस गरम जोशी के साथ आपने इतनी राप गए, मेरा स्वाज़त किया है, इसके लिए सबसे पहले तो मैं अपनी और से और पार्टी की और से आप सब का हादिक धन्यवाद देता हूँ आपको, और सब लोग बड़े जोश में देख रहा था, सब को इव्यक्तिकत रूप में गुलाब का फूल मुझे दे रहे थे, ये गुलाब का फूल नहीं था, ये गुलाब के माध्यम से आपकी भावनाएं प्रकट हो रही है, जिसको मैं सजो करके याद रखते हुए आगे बढ़ने का प्रयास करूँगा, ये आपको विश्वास बिलाता हूँ. सराहन मिले के लिए नया नहीं है, बहुत से पुराने चेहरे में देख रहा हूँ, और शायद राजनेताओं में और राजनीकी में उत्रे हुए लोगों में इस रेष्टाउस में सबसे आदा रहने वाले साज में रहा देख रहा हूँ है, ये रहा हूँ है। क्योंकि नान क्षेत्र को मैं देखता था, कई वार रह रुका जाना, कई वार कहीं और होकर के आना, तो देर रात यहां पर रुखना, चंद्रमोहन जी गवाह है, बदेख बंडारी जीस के गवाह है, तो सराहर महारक ये, और कई वार लोग बुकते थे कि आप नाहन कम रुखते हैं, जादा रुखते हैं, मैं कहता था कि ये फील्ड का सेंटर है, तो इसलिए इस साइड का ये सेंटर बनता है, तो हमारा यहां पर उस समय आना जाना काफी दा, मित्रो, आप में भारतिय जिन्ता पार्टी के राश्ट्रिय अज्रक्ष के रूप में मेरा स्वाज़त किया, मैं धर्नेवाद तो आपको देता ही, लेकिन अभी जीना जी कह रही थी, दो-दो सबसेंटर मिला, SDM मिला, दो-दो ये मिला, दो-दो इलेक्टिसिटी का, डिविजन मिला, सारी बाते उन्होंने करें, अब देखिए, ये कभी कोई कॉइट शासन में कोई नेता कह सकता है, ये कहने की हिमत किसी भी विधाय को ये सांसर को होती है, तो वो भारतिय जनता पार्टी के ही सबह में होती है, यानि विकास का दूसरा नाम भारतिय जनता पार्टी है, विकास होगा तो हमारे समय ही होगा, लोगों की तकदीर बदले, तस्वीर बदले, परिस्थिती बदले, ये भारतिय जनता पार्टी का लक्ष है, और अधर्णियम मोदी जी के नित्वत्तों में देश बहुत तेजी से आगे बढ़ रहा हूँ, अब मैं आ रहा था, कई वार पहले भी सब्कों पर चलता रहा हूँ, अब आपकी ये डबल लेन हो गई है, मैं ही फॉरेस्ट मंत्री था, जब मैंने इसकी फॉरेस्ट क्लेर भी थी, तो उस समय कांग्रेस्ट ने कहा था, पेड़ काट गी है, तो पेड़ काट गी है, पेड़ काट गी है। अब तो और की जड़े काट रहे हैं। मताशिकों जशियों, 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 जशियों। हमने तै किया था कि जो एक पेड़ कटेगा तो चार लगेगा। और फॉरेस्ट इपार्टमेंट तो मैंने करवाया था। कुरानी बातों को लोग भूल जाते। लेकिन आज ये जो आप ये रोड देख रहे हैं। और आप लोग भी बोल लेते हैं। मैं तेड़े घंटी पर पहुंच गया कुमार अटी। मैं इधर पहुंच गया है। ज़र पहुंच पर छे साल पहले। तो ढला, ढल, ढला, ढल। देखा था गी नहीं देखा था। परेंट की अटी का है, बाजा बजता था कि नहीं बजता था। ये सड़क नहीं है। ये सड़क हिमाचन के विकास का राखता है इसको उनको समय लाठों। भी एक समय था। लोग सरान ने सबस्टेशन जेते थे, कि लाइट आएगी, जाएगी, आएगी, ऐसे से करेगी, फिर आज आपके पास थ्री फेज लाइन और विकास और ये और इना ये भी कह रहे थी, दो दो इने किसी का सबस्टेशन हो गया, तो ये विकास अगर हो रहा है संबब, तो या किसी के साथ मिली, आज पुनान मंतरी जिने अमरित काल में देश को विक्सित देश बनाने करते हैं, तो देश को विक्सित देश बनाना है तो हिमाचल को देश को विक्सित हिमाचल बनाना है, और ये दम हम भरते हैं, कि हमारे लोग और हमारे नेता और हमारी पार्टी और ह इसको पूरा करेंगे इस बात का आपको विशौशान सकता चाहिए है आज में मेडिकल कॉलेज में गया था 300 कुरोज तो तींसो तिर्टिस क्रोण रुपे कि लागत से बन रहा है नान का मेडिकल कॉलेज आपने कभी सोचा था कि दिनली आपको मेडिकल कॉलेज देगा बताइए ना सोचा भट्या गॉवर्मेंट डिग्री कॉलेज को पोस्ट बनाते बनाते तो हाफ गया लोग ठक गये मेरे कुछ सारे तिन याद है ऐसे मैं इस तरीके से नहीं कह रहा हूँ मैं चात्र राजदीती के दृष्टी से काम करता रहा हूँ और आज आपको मेडिकल कॉलेज में रहा है हॉस्पिटल का बेट बढ़ाया जा रहा है हर दृष्टी से हम जोणने का प्रयास कमें एक समय मे यहां सो डॉक्टर निकलते थे अब हिमाचर प्रदेश प्रती वर्ष पांच सो डॉक्टर निकालेगा इस बात को सब्सक्राइब तो मैं विकास की बहुत सी कहानिया आपको बता सकता हूं बहुत से वो बता सकता हूं जिस तरीके से हम आगे बढ़ा है लेकिन मेरा आप यह छोटी घटना नहीं है यहां सो चाले नहीं थे वहां सोचाले पहुँचाए जहां गैस्का किरेक्शन नहीं था हूं जयाया गया धारब भारत को लेकर के आया तो जैराब जी रातभी हिं में केर लेकर किया आंगे जो पचा था पांच लाग रुपए उनको साल का हेल् यह समोग फ्री दुवा रही प्रदेश तो हिमाचल प्रदेश नहीं को सर्फ नुबर है तो हिमाचल प्रदेश नहीं नहीं है और यहां आप सब लोग बड़े नज्दीक नज्दीक बैठें और किसी के भी मूर में मास्क नहीं है यह मोदी जी ने सुरक्षा कवच आपको दिया है डबल डोज लगा करके और जैराम जी ने वह जबल डोज आप तक पहुचा ही है इस कारण से हो सकते हैं तो आप समझे ना कि आपकी ऐसी सरकार है जो आपकी इतनी चिंटा करती है आपको हर तरीके से ताकर देने का प्रयास करती है और मैं एक बात और भी कहूंगा मैंने आज नान में भी कहा सब्सक्राइब का त्रहिवार हमारे लोग और कॉंग्रेसियों की आदत है किसी की नौपनी लग जाए तो दूसरे कोले में तिर्जो नी लगी तेरे पुन लगी तिर्ली लेकर घूंते हैं कहां आग लगाए किस यहां बैठे हुए सब लोगों को शायद दी तस्वीर निमारे होंगी आप से तीस साल पहले बीस साल पहले लोग बाल्टी लेकर के साबुन लेकर के तेल लेकर के कंदे पर तौलिया रख करके बावडी में जाते थे नहा ने और नहा करके आते थे और पसीने से फिर नहा आते थे नहां पहुंटे तो यह तस्वीर आपने देखिए आज कल किसी से बात करो तो कहता है बस पांच मिनिट पर आया और आया है हरे की इंडिविजियल बात्रूम हो गाए सबको पानी मिल रहे है अब चर्चा क्या करते हैं कि पानी कम आ रहा है जरब प्रेशर नहीं प पूरा प्डैसरा जाए हम जिन घुटा प्रेशेर आता को हां से है ये वहां से आता है उसको समझने की जुरूरत है और इसलिए आज यह तस्वीर और तकदीर बदर रही है लोगों की हमसे लोग बोलते मेरा क्या मैं ही भोता हम पांच मेंद पर त्यार लिक्श कर जाते हो दौडते दौरते घड़ी देखते हैं वे डिची ऑफिस अपने फॉफिस में पहुए पॉहूं जाते हो इसम्सीर को किक मारते हो गारी को किक मारते हो चल देते हो इससे पहले आपकी क्या चाहलत होती थी मुझे महीं मालू है अबस से उतर थे कछी सअग्छी वोटिती उतरने के बाद कभि सफ की शकल देखते थे कभी अपनी सबसी करते से दो sociцо देखते थे दूरो धूर absorbod पुराने समय में अगर जिन लों की उमराज 60 साल से उपर होगी उन्होंने गाओं में देखा है हर गाओं में कोई नो कोई महिला या तो रीड की हटी तुड़वा के बैठी थी या टान तुड़वा के बैठी थी क्योंकि लकड़ी काटने के लिए जंगल में जाती थी पेड से गिल जाती थी और हर गाओं में कोई नो कोई महिला विचारी अपरहिज मिलती थी आज आज आपको कुछोला योजना इनके करिवी योजना कोई ही माचल में बिना आप पांच मिनट में लाइटर से मारती है चाय पिलाती है भोजन कर आती है पती देव को बोलती है अब चलो चलो काम पर जड़ो अब जाना है उसकी नहीं हुआ है तो यह हम से जब कोई पूछता है कि मेरा क्या हुआ तो मैं तो तेरी तज़वीर बदल रही तर्दीर बदल रही यह परिवर्तन लिए इसलिह में त्रोग है आपसे एक ही निविदन करने हैं नहीं को बने अपने को आपके काम कर रहा है यह उसके नहीं ने का ता जहाँ जहां जहां डीजल का चीटा पहुंटा वहां वहां को मतलोब तो हम जया उनको पसंद था पाल की पर जाना लोगों से सेवा करवाना बकरा कटवाना शाम मनाना अगले दिन अश्वासन देना फिर अगले साल तर भूल जाना अगले देखा आपको को हल्की खबर नहीं देरा हूं इलेक्शन आते हैं सब्सक्राइब जूना लगा रहे हैं एक पार दैगी ये पार पार वाइब को सारा गाओ लाओ ना कूरे परेंदेटेग्स घञाए इलेक्शन खत्म हुआ यह वान है इस चूना साथ अगले कि अध्याने देखा अपनी आखों से पानी आयेगा पानी आयेगा पानी तुर्ण आए पूछे कोई कमपनी। छापacement पर क्रापती नहीं है defense एंसे ऐस साल निकाले नगों लोगोश्रू और कि और हमारी फ़र्ट और हमारी पार्टी किस परीके से काम करी है हम बहनत करते हैं तस्वीर बलते हैं तक्दीर बलते हैं पैसा लाते है ऊश Carolina हाँ मैं ये जरूर कहूंगा कि यश्वन सिंग परमान ने सबकों पर बहुत चोड दिया था हिमाचन निर्माता उन्होंने शुरू किया था लेकिन उसके बाद काम रोग गया जब वो नहीं रहे उन्होंने इमानदारी से काम किया उसके बार तो बस यही यही काम चला और भा जो के ले जा रहा हूं जिसके बचे होंगे वो भी ले लूँगा लेकिन मैं आप से यह कहूंगा कि यह फूल के बदले नवंबर में जड़ा ठीक ढंग से यह दबा देना तो इसको गया पाटी कमल का फूल हमारे लिए पूल है यही हमें कुछ आपने मेरी बात सुनी आप को अधरना होगा गाहों में जाएंगे जूर्दराज इलाके में पूंचता है बहुत कथिन काम होता है लेकिन आपने जो प्यार मुझे दिया है उसको मैं भूर नहीं सकता उसको मैं जलो के लिए रहा हूं फिर आओंगा फिर मिलेंगे फिर हम आगे अपनी बात को रखी ब नजर हर खबर पर